अपा मार्ग चिर्चिटा पौधों के फायदों के बारे में बताऊंगा दोस्तों आज इस पौधे के ऐसे ऐसे फायदे आप लोगों को बताऊंगा जिसे सुनकर आप हैरान रहा जाओगे और उपयोग करके दंग रहा जाओगे तो सुरू से लेके लाश्ट तक जरू देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन घंटी जरु दबा दें और वीडियो को तुरंट अभी लाइक कर दें दोस्तों और हो सके तो तीन लोगों को अवस्य सेर करें इस वीडियो को तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह देख लीजिए यह चिर्चिटा इसको अपा मार्ग भी बोला जाता है हिंदी में और यह पूरे भारत वर समय आपको आसानी से देखने को मिल जाएगी इसलिए आपको ज्यादा इसको पहचानने की जरुवत नहीं है क्योंकि इसे हर कोई पहचानता है जानने की जरुवत है तो सिर्फ इसके गुणों की इसके अवसधिय गुणों के फायदों की तो चलिए मैं बताता हूं इसके अवसधिय गुणों के अचुक अचुक प्रियोग इनके क्या क्या अचुक प्रियोग है जिनको आपको करने पर आपको सव प्रतिसात रिजल्ट मिलेगा तो दोस्तों कई बार देखा गया है हमारी जिन माताओं बहनों को गर्ब धार करने में समस्या होती है उनकी शरीर की हर परकार की रिपोर्ट नार्मल होती है ठीक ठाक होती है फिर भी उन्हें गर्ब धार करने में बहुत समस्या आती है गर्ब धरर नहीं हो पाता है उनके गर्ब में तो उनके लिए इसकी जड़ का इसकी पत्तों का और इसके तनों का अचुक प्रियोग है इसके सरवांग ले लीजिए सरवांग मतलब हर चीज यानि की पत्ते ले लीजिए तना ले लीजिए और जड़ ले लीजिए सब बराब इस्टील के बरतन में नहीं पकाना है, इसको बिसेज ध्यान रखना है, मिट्टी के बरतन में इसके सरवांग को पकाना है, चीरचिटा को, अपामार्ग को, हर चीज इसका ले लेना है, टुगड़ा टुगड़ा करके, उसके बाद एक पाव दूद में पकाना है, और दूद तीन दिन करें जैसे मासिक धर्म शुरू होता है तो पहले दिन दूसरे दिन और तीसरे दिन उसके बाद बन फिर दूसरे महने में पहले दिन दूसरे दिन तीसरे दिन ऐसे ऐसे दो तीन महा तक करें प्रियाट के समय मासिक धर्म के समय आपकी सारी गरभासे की समस्या खत्म ह हो जाएगी आप देखोगी आपको सव प्रतिसत लाब होगा आप पहले बिलकुल मा बन सकते हो और अपने गोद में अपना हस्ता खेलता बच्चा पा सकते हो तो इसका प्रियोग आप अवस्य करें कि जो भी माता है भानी इस समस्य से गुजर रही हैं उनसे मेरा अनुरोध ह हाथ जोर के बिना मरनी वेदन है वे आप आसुना भाएं इस प्रियोग को अवस्य अपनाएं तो दोस्तो ये तो था गरभासा की समस्या दूर करनी का अचुक प्रियोग अब मैं आपको बता रहा हूँ इसका दूसरा प्रियोग जिन माता भानों को जैसे गुपतांग में कोई फंगल भेक्सन लग जाता है कोई फुड़ा फुंसी हो जाता है तो उनके लिए भी आप अचुक प्रियोग है इसकी जर को आप उट पीस करके पेश्ट बना लीजिए और आपने गुपतांग में लगाईए जहां पर फुड़ा फुंसी है या फिर अंदर में कुछ भी दाने दाने हो गया है तो वहां पे लगा दीजिए वहां पे लगाने से आपको तुरंत लाब मिलेगा एक दिन लगाने से ही आपको वहां से दाग दब्बे मिड़ जाएंगे वहां से जो किटाडू बद्बू जो भी हो और रहता है वो सब खतम हो जाएगा आपका से इसकी प्रथा चली आ रही है गाउधे राथ में जब भी कोई महिला डिलेवी करती है तो उसके कमर में इस चिर्चीता की जड़ को बांग दिया जाता है उसके बार असानी से कोई भी महिला बच्चे को जनम दे देती है बिना तकलीब के असानी से होजाता है यह सब अगर कोई महिला डिलेवी करते वक्ट ताकत नहीं दे पा रही है ताकत नहीं लगा पा रही है उसका बच्चा फहस गया है रुख गया है बाहर नहीं अपा रहा है तो उसके कमर में बिल्कुल इसकी जर्णी संगोज बांदे बहुत ही दूरला प्रयोग है इसको निश्चित रूप से अपनाएं अगर आपको इस परकार से कभी भी परिशानी होती है तो तो इस परकार से आप इसका ये डिलिवरी वाला प्रयोग भी कर सकते हो दोस्तो इसके जड़ को दोस्तो या मामूली सा दिखने वाला चिर्चिता मामूली नहीं है अगर इसकी जड़ की पेश्ट बनाकर अपने हाथों में लगा कर कोई भी जहरिला साप पकरते हो तो वह साप आपको नहीं काटेगा इस बात का जिकर मुझे खुद सापेरा ने मेरे पास किया था सापेरा ने बताया था कि हम लोग जब साप पकरते हैं तो इस चिर्चिता की जड़ का पेश्ट बनाकर हाथ में शरीव में लगा लेते हैं उसके बात पकरते हैं तो साप में ही काटता है सापेरा लोगों के पास दो चीज होती है साप पकरने की दवाई एक काली पहाडी के नाम से बताया था वो भी एक आउसधी है उसको पता नहीं कहां से लोग लाते हैं सापेरा लोग और दूसरा ये सिर्चिता को बताया था मेरे को तो ये दो चीज होती है साप पकड़ने के लिए अगर इसकी जड़ की पेश्ट बना कर हाथ मा पेश्ट बना लो और कोई भी साप पकड़ो तो आप साप पकड़ने का जादू दिखा सकते हो कि साप पकड़ने के बाद मुझे साप कुछ नहीं करेगा काटेगा नहीं इस तरह से जादू बता सकते हो यहाँ सापेरा ने मुझे बताया था और आप भी अगर इस तरह से करना चाहते हो तो पहले बिना जहरवाला साप पे प्रियोग किया करो ताकि पता चल जाए साप काटेगा की नहीं काटेगा इसका प्रियोग तो मैं नहीं किया हूँ लेकिन सफिरा ने मेरे पास इस बात का जिक्र किया था इसको मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसके जड़ में इतनी ताकत होती है इसके जड़ की अगर पेस्ट बनालो रही हाथ में लगालो तो साब नहीं काटेगा तो ये था दूसरा जनकारी दूसरा प्रियोग और मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ इसका तिसरा प्रियोग दोस्तो इस चिरचीटा के बहुत सारे फायदे हैं सभी फायदों को मैं एक ही वीडियो में नहीं बता सकता इसलिए इसके और वीडियो बनाऊंगा बाद में और उसमें बताऊंगा तो मैं आज आप लोगों को तिसरा पायदा बता रहा हूँ इस चिरचीटा के जो बीज देख रहे हैं इसके जो बीज होती है इसके बीज में बहुत बड़ी ताकत होती है इस बीज का अगर आप चूर्ण बना कर प्रती दिन सेवन करते हो तो आपकी चरवी भी खत्म हो जाएगी आपके जो मोटे तोंद निकले होते हैं पेट की चर अन्य हो जाओगे और दोस्तो इसके बीजों का सेवन आप बावसीर के मस्तों में भी कर सकते हो इसके बीजों को पेश्ट बना के बावसीर के मस्तों में लगाते हो तो बावसीर के मस्ते सुख जाएंगे खूनी बादी कोई भी बावसीर हो सारे खत्म हो जाएंगे और उस के जगह पे दातून इसकी करते हो चिरचिता की दातून करते हो तो आपके दात इतने मजबूत हो जाएंगे कि आप सुपाडी तक को भी चबा जाओगे और आपके मसूरे स्वस्त रहेंगे मसूरों से खुन भी नहीं बहेगा और हीले डोलेगा भी नहीं दात हमेसा स्वस्त रहेगा तो आप बिल्कूल इसका दातून कीजिए अगर आपके आसपास में ये चिरचीटा का पौधा महजूद है तो निसंकोज दातून कर सकते हैं दातून करने से आपको सब्ता एक सब्ता में इसका लाब देखने को मिल जाएगा आपके दात जैसे पहले हिलते डूलते ह होंगे तो वहां हिलना डूलना बंद हो जाएगा तो जरूर इसका दातून आवस्य करें दोस्तों चिरचीटा की जड़ का एक और अत्यांत प्रभावसाली प्रियोग मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं इसका प्रियोग करके आप किसी को भी सम्मोहित कर सकते हो किसी को भी इंप्रेस कर सकते हो अपने बातों पर किसी को भी अपना बना सकते हो बड़ी असानी से दोस्तों तो इसका प्रियोग बिल्कुल करें दोस्तों इसकी जर को खोद कर ले आएं उखार के ले आएं चिरचीटा का जर ले आएं और उसकी जर को काट करके अच्छे से धो करके इसको पत्थर में घीस घीस करके उससे पेश्ट निकालना है चंदन की भाती जैसे चंदन को रगरते हैं तो उससे पेश्ट निकलता है उसी भाती इससे भी पेश्ट निकलेगा घीस घीस करके चाहे जितना भी मेनत लगे घीसने में घीसो क्योंकि आपको घीस कर इसका तिलग करना है इससे आपको फायदा होगा तो थोड़ी से मेहनत जरूर कर लेना इसकी जड़ को लाके काट के पथर में घिस-घिस करके इससे जो बारिक पेश्ट निगलेगा इसको इकठा कर लेना जितना कि आपके माथे पे तिलक हो जाए उस पेश्ट को हर दिन आपको घिस घिस के इसकी पेश्ट को माथे पे तिलक लगा के कहीं पिजाते हो तो इसको जाया करो इसका तिलक आपके माथे पे लगा रहेगा तो कोई भी आपसे बात करेगा तो आपके बातों पर इंप्रेस हो जाएगा आपको भला बुरा कभी नहीं सुनने को मिलेगा हर कोई आपसे प्यार से बात करेंगे हर कोई आपसे अच्छे से बात करेंगे और किसी को अगर प्रपोस करना है तो बिसेश कर इसका तिलक लगा ले क्योंकि उस पे आपको यहां बहुत ही चमतकारी फायदे देगा अगर किसी को प्रपोस करना है इसका तिलक लगा के करोगे तो वह ना बिल्कुल नहीं कहेगा इस चीज को आप करके देख लेना तो बिल्कुल इसका तिलक करना बुलें हर दिन और अपना जीवन सुपमय बनाएं तो दोस्तों ये थी जानकारी आज चित-चिता का जो मैं आप लोगों को बता दिया अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाएं ताकि हर कोई असानी से इसका लाब ले सकें तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए जाहिन जाच्छाटिसगार नमस्कार